नमस्कार दोस्तों मैं सुनीता कथा मंतन में आप सब का स्वाकत करती हूँ कथा मंतन में आज सुनिए दविजेंद्रनात मिश्रिद्वारा रचित कहानी साबुन सुगदेव ने जोड़ से स्चिल्ला कर पुछा मेरा साबुन कहा है शामा दूसरे कमरे में थी साबुन दानी हाथ मेरी लपकियाई और देवर के पास खड़ी ओकर हौले से बुली यहलो सुगदेव ने एक बार उंगली से साबुन को छू कर देखा और भाही चड़ा कर पुछा तुमने लगाया था क्यों शामा हौले से बोली अरे भाही यह जरासा मुँ में लगाया था क्यों तुमने मेरा साबुन लिया तुमसे हजार बर मना कर चुका हूँ लेकिन तुम तो बेहया हो ना गाली मत दो समझे शामा ने डिबी वही जाकर पटक दी और तेज कदमों से बाहर जाती जाती बोली अरे बाबा जरा साबुन चुलिया मैंने तो मानो गजब हो गया फिर दूसरे कमरे की चौकट पर मुरकर बोली मैं क्या चमार हूँ सुखदेव ने वही से चिल्ला कर कहा हो चमार तुम चमार और खबरदार जो अब कभी मेरा साबुन चुआ अंगिटी पर तरकारी पक रही थी शामा भुन-भुन करती धकन हटा कर कलशुन से उसे लोट-पोट करने लगी तो देखा तरकारी आधी से जादा जल गई है उसने कड़ाई उठाई और उठाकर कहां लिए जा रहे हो अब आगे नहाएंगे लड़का शांत स्वर में बोला और जमीन पर बाल्टी घह सिटता रहा चाचा जी ने कहा है नहलाएंगे चाचा जी के बच्चे गुमों तो में डाल दे बाल्टी उसने लड़के के हाथ से बाल्टी छिन ली और पैरों से धम- सुखदेव छोटे बतीजे को सामने बिठा कर उसके सिर पर साबुन मल रहा था बावी को दिखकर बोला काला कर दिया साबुन चेहरे का रंग लगग गया इस में काली माई को शामा ने चिल्याकर पूछा मैं काली हूँ ना बोला कुछ शुखदेव बच्चे के सिर पर गर देखा कमरे के दर्वाजे पर पती के जूते चमक रहे थे उपर जो किराइदा रहते थे उनके यहां बड़ी क्लॉक घड़ी ती टन करके आदा घंटा बजा तो उसने जल्दी जल्दी हाथ चलाई फिर थाली पर उसकर पती को अवाज दी आओ ब्रजलाल ने आसन पर बै क्या कम है शामा ने नमक की बुकरी थाली में छोड़ते वे पूछा बिल्कुल नहीं है क्यों जुट बोलते हो मैंने नमक डाला था शर्त लगाती हूँ पती ने हसकर कहा यही सही लेकिन अपनी कुशल चाहो तो पती ली में नमक पीसकर डाल दो सुखधेव अभी खाने ब पकड़े-पकड़े कहा मुझे साबुन चाहिए साबुन कैसा साबुन पती ने अच्रस से कहा सुखधेव से खो चाता लाओ वेफाइल उठाना तब ही रसोई घर से पुकाराई भाबी भाबी खाना परोसो फिर दो पतली आवाज एक साथ आई भाबी खाना परोसो बड़ बिचका कर कहा दाल में इतना नमक है कि पूछो मत शामा ने डरते डरते देवर किया और देखा परसुकदेव ने नमक के बारे में कुछ शिकायत ना की उल्टे भतीजे को डाट कर बुला खाओ चुप चाप फिर भाबी के आगे प्याली सरका कर बुला तरकारी और देना भाबी भाबी ने हसकर कहा तरकारी अब नहीं है सब खतम यह देखो कड़ाई आगे खिचकर हसकर कहा जल गई सब यही इतनी बचीती सो तुमारे लिए छांट कर निकाल ली थी देखें जली हुई का स्वाद देखें शामा ने कड़ाई पीछे कर कर कहा यह तुम्हेरे खा खाले पेटू चोटे भतिजे के जूटे हाथ दोकर सुखदेव कॉलिज की कपड़े पहनने लगा तो कमीज में एक ही बटन बचा पाया सुनिया डोरा बटन हाथ में लिए भाबी के आगे खड़ा हुआ शामा थाली पर उसकर खाना शुरू ही कर रही थी सुखदेव ने क के लिए थाली में सजी थी तबी भाबी ने कमीज उपर करके कहा लो थामो अब मुझे भी पेट में कुछ डाल लेने दो बड़ा बती जा बाहर दरवाजे पर खड़ा था उसके स्कूल की आच छुटी थी कॉलिज जाने लगा तो सुखदेव उसका हाथ पकड़कर खीसता हुआ ले गया और जल्दी जल्दी बड़ी दूर तक चार मिनट बाद लड़के ने दही का कुलर मा के आगे लाधारा शामा उसी जड़ी तरकारी से रोटी खाय जा रही थी दही देखकर अच्रस से पुझा कहां से ले आया रे लड़का भार से भागता भागता बोला चा बच्चों की कमीजे भी पिछली बर उसने वहीं से सिल्वाई वे सब कमीजे पहनने और बच्चों की छोटी हुई और सिलाई लगी इतनी देवर भावी में एक दौन्दी युद हो गया था फलत है इस बर बच्चों की कमीजे पंजाबीन को दी शामा ने सिलाई ऐसी शामा ने का नहीं बहन सिलाई तो तुम्हें लेनी ही होगी पंजाबीन बोली मुझपर जुलम ना करो बहन जी आखों में आसु भर कर बोली जुलम ना करो बहन जी मुझपर ऐसा जुलम ना करो मुझे इतना जुदा ना करो रानी जी मुन्ना क्या मेरा बेटा नहीं तुम पर लड़के को कोस्ती हुई रसोई बनाने लगी आदा घंटे बाद पतिया पहुचे और उसके आदा घंटे बाद देवर खाना तयार हो चुका था पति के कोई मित्रा गए थे और बातों की ऐसी जड़ी लगाए थे शामा दस बार उस कमरे के दरवाजे पर जांक कर लोट आई और दो बार लड़के क्यों भी बाप के पास बेजा ब्रजलाल ने आते हैं पर वह बातों नहीं भला आदमी ना उठा सो ना उठा हार कर शामा ने देवर से कहा लला तुम तो खाओ वे तो आज अपने बातों सही पेड भरेंगे सुगदेव कहो तो मैं जाओं उनसे हाथ जोड़कर कहूं अब आप अपनी तरश्रीफ ले जाएए श्रीमान शामा अरे गोली मारो श्रीमान को मैंने थाली परोज दी बच्चे कहा हैं शामा हसकर बोली चाचा की ससुराल गए है प्रियमवदा का नौकर आया था उनके यह आज कता है तुम नहीं जाओगे बको मत सुगदेव ने जल्दी से कौर मुमें देकर कहा पानी दो गिलास में उपर पानी बंद हो गया था उपर वाली से ठानी यहां बाल्टी लगाए खड़ी थी हसकर बोली माने भणने ने दो जी पर सुगदेव ने जल्दी जल्दी प भावी बोली क्यों क्या है भावी आज बड़ी अच्छी फिल्म लगी हुई है तुम जा रहे हो हाँ पर पैसे नहीं है भावी ने सूचकर कहा चौदा आने से काम चल जाएगा चौदा आने है मेरे पास लाओना जल्दी लाओना शामा ने थाली वहीं रग दी और दोड़ की जेब में वे चौदा ने डाल कर बोली हौले से व्या उधर वाली कुंडी खट-कटाना मैं जाकती रहोगी सुखदेव ने हौले से का अच्छा भाई साब पुछेंगे तो क्या कहोगी कह दूंगी प्रोवेसर शर्मा के यहां गए थे बस बस यह कह देना भावी और दर जमवदा से सुखदेव का परीचे था दो साल पहले वह एक लड़की को पढ़ाने जाता था वहीं अपनी शिश्या की सहेली के रुपने प्रथम शाक्षातकार हुआ था फिर वह परीचे प्रगाड होकर जब रूप बदने लगा और सिनही की वर्शा होने लगी तो दोनो और से भाग्या देवता बहुत हसे किसी को कानो कान खबर नहीं और सिनही का रंग प्रणाय में परिनत हो गया उस लड़की की पढ़ाई बंध हो गई तो और उपायना पाकर कागज के टुकडों पर मन के अंतराल की बाते अंकित होकर आने लगी भाग्या के देवता हसते रहे शामा एक दिन धोबी को मैले कपड़े दे रही थी और जेवे खाली करके देवर का कोट डालने लगी धोबी के आगे तो उनमें एक पत्र पाया जिसमें लिखा था प्राणों के स्वामी हृदेश्वर खुब खुश हुई सुखदेव को खुब ढराया धंकाया तुछ सा हो गया वैं भाबी के आगे सिर जुकाली और बार बार उस चिट्टी को लटाने की जिद करने लगा शामा ने हसी रोकर का नहीं यह चिट्टी तुमें नहीं तुमारे भाईया को दोंगी जरा आटे दाल का भाव तो पता च करा दे भावी को घर लोटने लगे तो रहां में भावी चलती चलती बोली हे भगवान ही तुमारी प्रियमवदा है रूप की जोत लिए सारी नमाईश को चका चौंद किये थी हाई राम मैं तो उसके पैरों की धोबन भी नहीं कैसे उसकी जठानी बन पाऊंगी मुझे ज छोटी सी पाती दे गया जिसमें जीजी के चर चरन कमलों में दासी प्रियमवदा के प्रणाम की बाते लिखी थी और लिखा था अभागिन से ऐसा क्या अपराध हो गया जो इतने निकट आकर भी राज रजेश्वरी माता बिना दर्शन दिये चली गई एक बार चड़नों नहाकर रसोई चड़ाते जब शामा को कपकपी लगने लगी तो उसने याद करकि देवर का बक्सा खुला और वह पुरानत स्वेटर निकाल लिया जिसे कीडों ने जगा जगा काट कर तरह के वातायान और गवाक्ष बना दिये थे हवा आने जाने के लिए उसी स्वेटर क कर छोटे बतीजे से बोला चलो बेटा चाय पी आए लड़का कुद कर बोला चाचा जी बिसकुट भी खाएंगे ना सहसा सुखदेव को याद आया कि चाय वाले के नौकर कुछ ने अपना पुराना स्वेटर देने का वाइदा किया था बक्सा खोलकर पुराना स्वेटर पर स्वेटर ना मिला एक एक करके सारे कपड़े बाहर निकाल कर फेड़ दिये पर स्वेटर के दर्शन ना हुए कहां गया भावी रसोई घर में बैठी दाल बिन रही थी उनसे आकर पूछा मेरा स्वेटर था ना एक पुराना मैंने ले लिया अरे तुमने कैसे ले लिया सुगदेव ने माते पर बल डाल कर का तुमने क्यों खोला मेरा बकसा क्यों ले लिया मेरा स्वेटर अरे बिकार पढ़ा था इसलिए रिकाल लिया मुझसे बिना पूछे तुमने ले कैसे लिया मेरी चीजों को तुम छूती क्यों हूँ भावी सुनकर चुप रही कहा है स् ला कर दो अभी फॉरन भावी ने इधर की पीट करके स्वेटर उतारा फिर उधर को मुझ करके शांस्वर में कहा यहलो और नत्वुक किये हौले से कहा बाकी कपड़े भी उतर वालो तन से सुकदेव शनबर भोचक्का सा रह गया स्वेटर सामने पढ़ा था और भावी सुर होते ही फिर आधम का ब्रजलाल को अपने साथ ले गया सड़क तक बाते करते करते साड़े नौ बजे उधर से लोटे तो हस रहे थे खाने बैठे तब भी हस रहे थे हसते गए और खाते खाते ही बुले हसकर तुम्हारी देवरानी को देखा है शामा तब से गुमसुम दहेजने को तयार है एक मकान दहेज में देने को कह रहा है शामा फिर चुक रही प्रजलाल ने खाना समाक्त करके पानी पिया और उठ गए घड़ी के और देखते गए कपड़े पहनते गए फाइल संभाली और फिर शीशे में अपना मुझ देखकर भार को बढ़े की शाम कर दो मैं मंग और रोंगी किसी से किसी से क्यों व्रजल ने जल्दी से एक रूपे का नोटे ले आएका लोट थामो है कहा सुडेव पर सुधेव का पता ना था है बार बार दरवाजे तक आकर दूर तक नजरे दोड़ाने लगी। दौनों लड़के एक दूसरे का हाथ पकड़कर चाय वाले की दुकान पर जाकर चाचा जी को खो जायर उदास होकर फिर भूके पैसे लेटे रहे चाचा जी के पलंग पर। दूर गली के चोर पर एक संगी लड़का रहता था शामा ने गबरा कर बड़े मुन्ना से का जा तो विद्या भूशन के यहां चला जा वहिया कहियो कि हमारे चाचा जी अभी तक घर नहीं लोटे तुमको मिले थे कहां गए हैं चाचा जी कहियो कि हमारे मा बहुत गबरा रह ही है तब ही खट से किसी के जूतों की आवाज हुई शामा ने चौक कर देखा तो सुगदेव सीर जुकाए फीते खोल रहा था खाते समय बिल्कुत सन्नाता रहा लड़के भी इशारे से एक दूसरे से बाते करते हैं सुगदेव ने तो एक बार तो थाली से सर भी ना हिला जैने खाकर कमरे में लौट आये और लड़कों की धूम धड़ाक सुनाई देने लगी तो शामा ने एक संतोश की सांस ले सहसा बड़े लड़के ने हाफते वे आकर का मा को एक कागज दी और बुला ले पढ़ ले चाचा जी ने दिया है ले पैंसिल ले यहां जवाब लि लिखा था मुझसे प्रोफेसर शर्मा की एक किताब खो गई है आज उन्होंने अपनी किताब मांगी है बजार से खरीद कर ले आउंगा साड़े दस रुपे चाहिए आप किसी से उधार दिलवा दीजिए मैं सुभा से रुप्यों की कोशिश करता रहा पर कहीं नहीं मिले आप कहीं से दिलवा दीजिए भाई साब से ना कहिएगा आपको मेरे सिर्की कसम है इती शामा ने उसी कागच की पीट पर लिखा मेरे पास दस रुपे है आप चाहे तो ले सकते है आठाने का इंतिजाम कर लीजिए इती जना दिर बाद लड़का फिर दूसरा कागच ले आया सुगदेव ने लिखा था दस रुपे ही सही दीजिए भाई साब से ना कहिएगा मैं अगले महिने में आपको दस रुपे लोटा दूँगा इती शामा ने दूसरी और लिखा मैं आपके भाई साब से ना कहूंगी आप यह रुपे मुझे अब लोटाईएगा नहीं आपको मेरे सिर्की कसम है समाप्त शाम को सुगदेव काउलिस से लोटा तो घर में कोहराम मचा था बड़ा लड़का मुन्ना बाहर आंगन में खडा रो रहा था और भाई वाले कमरे में छोटे की चीक अक्वार सुनाई दे रही थी हाई चाचा जी सुगदेव ने घुबरा कर मुन्ना से पूछा ए क्या हुआ रहे मुन्ना रोता रोता बुला अम्मा ने उसे बहुत माराया बरसी से बांध रही है सुगदेव ने जल्दी से किताबे अलमारी में फेकी और जूता भी ने उतारे फड़ाक से किवार खुल कर भीतर जा खड़ा हुआ जहां भाबी छोटे भतीजे के दोनों को मलाद रसी से बांध रही थी और मुख से कहती जा रही थी बुला चाचा जी को देखो कौन तुझे बचाता है क्यों मारा तुमने इसे भाबी ने हाथ उठा कर कहा जर आपके कमरे में तो जा कर देखो तुम्हारी भरी दवात उलड़ी नास पिटे ने एक रूटे का नुकसान कर दिया सिरफ इसली तुमने मारा उसे क्यों भाबी चुप रही सुगदेव ने खा आज माफ करता हूँ आइंदा जो तुमने बच्चे पर हाथ चलाया तो मैं खाना छोड़ दूँगा समझी फिर भी भाबी ना पूली सुगदेव ने बाहर जाते जाते का हत्यारीन ने जरासी दावात के बीचे अधमरा कर दिया मेरे लड़के को और वे बच्चे को पुछकारता वा बाहर आंगन तक आया तो एक किनारे हाथ में ढखा था लिए प्रेमवदा के का नौकर खड़ा पाया तब वे भाबी को एक प्रेमवदा ने सुयम भोजन ना किया फिर उदास होकर नौकर के हाथ बच्चों के लिए मीठा बिजवाया अपनी मां से कहकर नौकर थाल हाथ खाली करके हाथ जोड़कर विनय के स्वर में शामा से बोला माजी आपको बीबी जी ने बुलाया है जब कहें मैं आपको भाफ से का कल इतवार है ना इन लोगों को चुट्टी होगी कल ही चलूँगी तो दुपैर को आ जाना खापी कर चलूँगी नौकर से लिए लाकर बोला तो नहीं होगा माजी वहीं जीमिएगा रुखा सुखा जो हम कुछ गरीबों के घर बने अच्छा ठीक है यही सही स् वह बातों नहीं फिर मिल गया था रास्ते में खूब भूका गए थे आता ही बोले खाना लाओ यही कमरे में ले आओ शामा ने दृड़सवार में कहा कहना नहीं है पती ने अच्रस से क्यों अभी तक खाना नहीं बना बना है लेकिन तुमारे लिए नहीं है अरे क्या बख करका तुम तो उस बातुनी आदमी से तुमने यह बात कही है क्या नहीं तब मेरे देवर से अपनी लड़की भ्याने वाला होता कौन है और तुम ही क्या हक रखते हो इस तरह मुझसे बिना पूछे कोई बात कहने का अरे मैं उसका बड़ा भाई हूँ और मैं कौन हूँ त कदम नहीं रख सकता विश्वास नहों करके देख लो कुछ तुम यह शादी ढराओ मैं कली उसे ले जाकर यहां से चली जाओंगी बहुत तेरा कमा लेगा तुम समझते क्या हो मुझे ब्रजलाल ने का तुम क्या कहलवाना चाती हो मुझसे जल्दी से बतला दो मैं कहने को तैयार हो खाना लादो फिर अब आयना ठिकाने पर अच्छा कहो तुमारी इच्छा के विरुद ब्रजलाल ने जल्दी से कहा तुमारी इच्छा के विरुद कहो कुछ ना होगा अरे बाबा कुछ ना होगा कुछ ना होगा कुछ ना होगा जल्दी से खाना लाओ तो पर श तक पका गए शामा सिर्ष पर आचल खीच कर भागी खाना प्रया समाप्त हो चुका था ब्रजलाल ने पानी पीकर एक ड़कार ली फिर पत्नी के शांथ सौम्या मुक्की और शन्भर निहार कर बुले तो यहां आप ने देवर की शादी ना करोगी हर गिस नहीं मुझे सौर रुपे भेट कर गया है लोटा दो लोटा दूँगा लेकिन परसो सुखदेव को अपनी परिक्षा की फीस दाखिल करनी है कलितवार है कहो एक सप्ता के लिए रुपे रख लूँ पहली तारिक की शाम को वेतन मिल जाएगा उस दिन दे आऊँगा जी नहीं तब मैं उसकी फीसा क्या इंतिजाम करूं मैं कर दूंगी इंतिजाम उपर वाली माडवारी ने लोगों की जेवर गिर्वी रखती है मैं अपना लॉकेट गिर्वी रखकर तुम्हें रुपे दूंगी अभी लादे लादू संतोश ना हो तो अभी लादू तुमने मुझे खड़ा बुला भाबी भूक लगी है रवी वार को दोनों भाईयों का नियम सता सुभा नाश्टा करके निकल जाते यार दोस्तों में और दुपहर को बारा एक बज़े तक लोटने का नाम ना लेते वही आज भी हुआ शामा को प्रियमवदा के घर जाना था उसने जल्द शीशे में देखा तो की तरफ देखी तो सन रह गई सारा चहरा काला हो गया था सारे चहरे पर कालिक फैल गए थी शामा ने घबरा कर चारों और नजरे दढ़ाई कि कहीं कोई देख तो नहीं रहा फिर जल्दी से साबुन दाने उठाकर गुसल खाने की और भाग गई दोय साबुन से हाथ दोय साबुन से फिर पैरों के और नजर गई तो पैर भी बहुत गंदे दिखे तब पैरों पर भी साबुन मलने लगी सहसा बाई और किसी की प्रचाई देखकर शामा ने साबुन मलते मलते उधर को मू किया तो हाथ जहां के तहां रुक गए और आखों के अंधेरा चाने लगा साम ने नंगे बदन कंधे पर धोती तौलिया डाले सुगदेव कड़ाता निश्चल निर्वाक शामा ने से कुछ ना बन पड़ा यूही पैर पर साबुन लगाए बैठी रही आके सुगदेव नहीं निस्तब्दता तोड़ी मुस्करा कर मुझ खोल कर बोला बैठी क्यों पैर धोकर हटो तब मानुश शामा की चेतना लोटे होटो पे तरीक मुस्कराई और जल्दी जल्दी पैर धोकर उठाई वहां से कमरे में आकर शिग्रता से साबुन की टिक्की एक कपड़े पर दबा दबा कर सुखाई फिर बड़े जतंसे उसे साबु प्रफेंदानी को निहारता रा फिर उसने नीचे जुकर साबुन की टिक्की उठा ली और फिर तड़ित वेक से दूर जाती भावी की और वह साबुन फेक दिया जोर से पर साबुन भावी को न लगा जाने कैसे उसी शन उपर वाले मारवारी सेड सामने आ पहुचे और ज देखा था उसके हाथ में यह साबुन था सेट जी ने एक हाथ की टेक जमीन पर लगाई और दूसरी हाथ में साबुन पड़ा उठा लेकर बोले किसी तरह और फिर उसनों ने साबुन को लोट पूट कर निहारा और बोले साम अनते नहीं हो छे छे आने का माल देगी हो हनुमा सेट जी साबुन लेकर चल दिये सुगदेव और शामा देखते रहे गया आखिर प्रेमविदा का नौकर आ गया पुला ने शामा ने दौनों लड़कों को सजा सुजू कर भार खड़ा किया फिर डड़ती दिवयत के पास अकर बोली जरा अपना रुमाल देदोगे क्यों तुम्हारा रुमाल क्या हुआ मेरे पास कपता रुमाल तो यूही जाओ देदो ना जरादेर के लिए नहीं दूगा रुमाल चलो जाओ यहां से शामा ने उपर हाथ रखकर का धीरे से बोलो नौकर भार खड़ाए अरे नौकर की तो ऐसी की तैसी शामा घबरा कर निकल आ उसे पहारी बाते बातें सुनातें आखों में आसू भर लाया और भरे गले से काया है यह भाबी मेरी इस धर्टी माता की तरह है ऐसी ही शेइल ऐसी ही विशाइल ऐसी ही महान मुझे कहते थे उनकी सेविका बनकर जीवन सफल कर लेना अपना तुमारे जनम जनमांतर के किये थे उस जनम में जो ऐसे पती और दीवर पाय सच मानों बहन वेलग देवियोंनी के हैं रहा की धूल उड़कर राज मुकुट से जा लगी पर मुकुट तो मुकुट ही है सकी और धूल धूल प्रियमवदा की आखे सजल हो गए उन्हीं आखों उन्हीं सजल आखों से दी प्रियमवदा ने दौनों हाथ बढ़ा कर उसे गोदी में खीच लिया फिर दो बार उसके शुब्र सुंदर का पोलो का चमन करके बोली तुम्हारा क्या नाम है भाईया लड़के ने उपर मुकट के कहा पहले तुम अपना नाम बतलाओ प्रियमवदा हसने लगी शामा ने प्रियमवदा के गले से लिपठ कर बोला नहीं उत्रूंगा ये चाची जी की गोदी से नहीं उत्रूंगा प्रियमवदा ने पुल्की थोकर बच्चे को फिर चुमली और हॉले से कहने लगी मेरा राजा भाईया विलायत पढ़ने जाएगा बरिस्टर बनेगा ना लड़ प्रिया ने आधे पेट रहकर पसीना भाकर मुझे आत्मी बनाया मैं अपने तन का रक्त देकर बच्चों के व्यक्तित्व को महान कर सका तो जीवन सफल समझूंगा तो उने विलायत जाएगा ना लड़की ने प्रेमवदा की गोदी में स्री चिपा करका नहीं चाचा जी तो मुझे अमरीका भेजेंगे हवाई जाज से जाओंगा तुम कब भी बैठी हो जाची जी हवाई जाज में तभी सहसा प्रेमवदा की माने आकर कहा बेटी चलो खाना खाओ रमा शंकर प्रेमवदा का बड़ा भाई था उसकी चौक में बहुत सी दुकाने थी पतनी उसकी मर गई थी घर का करता धरता वही था रमा शंकर व्यस्त होकर शामा के लिए स्वेम थाली लगा रहा था कि वह आप पहुची अम्मा जी भीतर जाने क्या लेने गई चट से शामा कड़ाई के पास आख बैठी और एक पुरी बेल कर गरम घी में छोड़ी और परसन मुद्रा में बोली आज भाईया को मैं बना कर खिलाऊंगी उसी सजी थाली में रमा शंकर भाईया को खिला कर शामा चुले के पास से उठाई फिर पास खड़ी प्रेमवदा का हाथ पकड़ कर खिसती भी बुली आउ सकी मुझे तो बड़ी जोरुकी भूग लग लगिया फिर भाईया की जूटी थाली आगे को खिच कर और पुकार कर का अमा हम लोगों को खाना परोज जाओ अमा ने धड़कता कलेजा लिये पुछा तो फिर बेटी में कल रमा को भेजू बड़े दमाद के पास शामा ने भोई से कुड़ कर का बड़े दमाद कौन खेत की मुली हैं अमा तुम बड़ी बेटी की इज़त किरा अस्टी सब्सक्रान थे ख़र्ट शामा ने इसकी और देकर पूछाए आपनी दुकान पर साबुन बीकता है ना बहतेरा बहतेरा साबुन है तो भारी दुकान पर साबुन की तो और एजेंसी तक है तब अक शर्त है शामा ने अंगली उठांकर का अम्मा का दिल धड़क मे जगा रहमा शंकर भी घब राया कि है बगवान अब क्या शर्त है इसकी शामा ने उंगली उठाकर बोली भाईया तुम्हें हर महीना मुझे एक सावुन की टिक्की देनी होगी बोलो हामी भरते हो सुनकर रमा शंकर ठायका मार कर हस पड़ा अमा ने आखों में आसु भरकर का है रे पगली पर शामा ना हसी बलकि स्वर में दुख भरकर बोली तुम्हें क्या मालूं अमा कि मैं सावुन के लिए कितनी परिशान रहती हूँ रमा शंकर ने गदगद कर में कहा भेन आज ही तुम्हारे पास एक पेटी सावुन विजवा दूँगा नौकर पीछे से बूला मैं दे आऊंगा शाम को जाने कि इधर से बड़े लड़के ने सब सुन लिया वह रमा शंकर के आ गया कर बूला मामा जी जानते हैं आज अमा से चाचा जी से सावुन के फीचे कुब लड़ाई हुई थी शामा ने चिल्ला करका चुबरा चुगल खोर पर लड़का ना माना उसी दिर्ट सौर में बूला सच मामा जी इसने चाचा जी का साबुन ले लिया था सो चाचा जी ने शामा ने लेपकर उसका मुभ बंद कर और उस समय सारा घर हस रहाता